नमस्कार दोस्तों, आज कहानी प्रस्तुत करता हूँ विनोद बंका जी द्वारा रचित। पिछले हफ़्ते मेरी पत्नी को बुखार था। पहले दिन तो उसने बताया ही नहीं कि उसे बुखार है। दूसरे दिन जब उससे सुबह उठा नहीं गया तो मैंने पूछ, यूँ ही पूछ लिया कि तबीयत ख़राब है क्या? उसने कहा कि नहीं, तबीयत ख़राब तो नहीं है। हाँ थोड़ी थकावट है। मैं चुपचाप अखबार पढ़ने में मशगूल हो गया। ज़रा देर से उस दिन वो जगी और फटाफट उसने मेरे लिए चाय बनाई, बिस्किट दिए और मैं अखबार पढ़ते पढ़ते चाय पीता रहा। मुझे पता लगा, लग चुका था कि उसे थोड़ा बुखार है और ये बात मैंने उसे छूकर समझ भी ली थी। खैर, मैं ये सोचता रहा कि मामूली बुखार है, शाम तक ठीक हो जाएगा। उसने थोड़े बुखार में ही मेरे लिए नाश्ता तैयार किया। नाश्ता करते हुए मैंने उसे बताया कि आज खाना बाहर है, इसलिए तुम खाना मत बनाना। उसने धीरे से कहा कि अरे, ऐसे कोई बात नहीं, खाना तो बना दूँगी, लेकिन मैंने कहा कि नहीं नहीं नहीं, दफ्तर की कोई मीटिंग है, उसके बाद खाना बाहर ही है, फिर मैं तैयार होकर घर से बाहर निकल गया। मैं पुरुष हूँ, पुरुष मज़बूत दिल के होते हैं, ऐसी मामूली बीमारी से पुरुष विचलित नहीं होते। मैं दफ्तर चला गया, फिर अपनी मीटिंग में मुझे ध्यान भी नहीं रहा कि पत्नी की तबीयत सुबह ठीक नहीं थी। खैर, शाम को घर आया तो वह लेटी हुई थी। उसे लेटे देखकर भी दिमाग में एक बार भी नहीं आया कि यही पूछ लूँ कि कैसी तबीयत है। वो लेटी रहे, मैंने अपने कपड़े बदले और पूछ बैठा कि खाना पत्नी ने मेरी ओर देखा और लेटे लेटे उसने कहा कि अभी उठती हूँ। बस अब ठीक हूँ। जैसे ही उसने कहा कि मैं ठीक हूँ, मुझे ध्यान आ गया कि अरे सुबह तो उसने बुखार था। खैर, अपनी शर्मिंदगी छिपाते हुए मैंने कहा कि कोई बात नहीं, तुम लेटी रहो, मैं रसोई में गया। मैंने अंदाज़ा लगाया कि उसने दोपहर में खाना नहीं खाया, क्योंकि खाना तो बना ही नहीं। मैंने फ्रिज से कुछ कुछ निकाला, उसके लिए ब्रेड, जैम लिया और अपने पति धर्म को निभाते हुए खुद पर गर्व करते हुए उसके आगे खाने की प्लेट कर दी। पत्नी ने ब्रेड का एक टुकड़ा उठाया, मुझे आँखों से धन्यवाद कहा और मन में कहा कि पति हो तो ऐसा हो, इतनी केयर करने वाला। मैंने एक दो बार यूँ ही पूछ लिया कि तुम कैसी हो, कोई दवा दूँ क्या, और अपने कंप्यूटर को देखता हुआ सो गया। पत्नी अगली सुबह जल्दी उठ गई। मुझे लगा कि वो ठीक है, हो गई और मैंने फिर उसके बुखार पर चर्चा नहीं की। मैंने मान लिया कि वो ठीक हो गई है। कल मुझे सर्दी हो गई थी, दो तीन बार छींक आई थी। घर गया तो पत्नी कहा कि तुम्हारी तो तबीयत ठीक नहीं है। उसने सिर पर हाथ रखा और कहा कि बुखार तो नहीं है, लेकिन गला ख़राब लग रहा है। ऐसा करो तुम लेट जाओ, मैं सरसों का तेल गर्म करके छाती में लगा देती हूँ। मैंने एक दो बार कहा कि नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन पत्नी ने मुझे कमरे में भेज ही दिया। मैं बिस्तर पर लेटा ही था कि मेरे लिए शानदार काढ़ा बनकर आ गया। अब मेरा गला ख़राब था तो काढ़ा बनना ही था। काढ़ा पीकर लेट गया। फिर दस मिनट बाद गर्मा गर्म सूप सामने आ गया। उसने कहा कि गर्म सूप ले लो।
गर, गर्म सूप से गले की पूरी राहत मिलेगी। सूप पिया तो मेरे पास वो आ गई और मेरे सिर को सहलाने लगी। कहने लगी इतनी तबीयत ख़राब है, इतना काम कर, क्यों करते हो? बचपन में जब कभी मुझे बुखार होता था तो माँ सारी रात मेरे सिरहाने बैठी रहती थी। मैं सोता था, वो जागती थी। आज मैं लेटा हुआ था, मेरी पत्नी मेरी, मेरा सिर सहला रही थी। मैं धीरे धीरे सो गया, जागा तो वो गले पर विक्स लगा रही थी। मेरी आँख खुली तो उसने पूछा, कुछ आराम मिल रहा? मैंने हाँ मैं सिर हिलाया तो उसने पूछा कि खाना खाओगे? मैंने, मुझे भूख लगी लगी थी। मैंने कहा हाँ। उसने फटाफट रोटी, सब्ज़ी, दाल, चटनी, सलाद मेरे सामने परोस दिए और आधा लेटे लेटे मेरे मुँह में कोर डालती रही। मैंने चुपचाप खाना खाया और लेटे लेट गया। पत्नी ने मुझे अपने हाथों से खिलाकर खुद को खुश महसूस किया और रसोई में चली गई। मैं चुपचाप लेटा रहा, सोचता रहा कि पुरुष भी कैसे होते हैं। कुछ दिन पहले मेरी पत्नी बीमार थी, मैंने कुछ नहीं किया और और तो और एक फ़ोन करके उसका हाल भी नहीं पूछा। उसने पूरे दिन कुछ नहीं खाया था, लेकिन मैंने उसे ब्रेड पसोर कर, मैंने उसे ब्रेड परोस कर खुद को गौरवान्वित महसूस कर रहा था कि मैंने ये देखने की कोशिश भी नहीं की कि उसने वाकई कितना बुखार था। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया कि उसे लगे कि बीमारी में वो अकेली नहीं, लेकिन मुझे सिर्फ जरा सी सर्दी हुई थी और वो मेरी माँ बन गई थी। मैं सोचता रहा कि क्या सचमुच महिलाओं को भगवान का एक अलग दिल देते हैं? महिलाओं में जो करुणा और ममता होती है वो पुरुषों में नहीं होती क्या? सोचता रहा जिस दिन मेरी पत्नी को बुखार था उस दोपहर जब उसे भूख लगी जब उसे भूख लगी होगी और वो बिस्तर से उठ न पाई होगी तो उसने भी चाहा होगा कि काश उसका पति उसके पास होता। मैं चाहे जो सोचूं, लेकिन मुझे लगता है कि हर पुरुष को एक जन्म में औरत बनकर के ये समझने की कोशिश करनी चाहिए कि सचमुच कितना मुश्किल होता है औरत बनना, माँ बनना, बहन बनना, पत्नी बनना। Thank you Vinod Banka ji, thank you, बहुत खूबसूरत पंक्तियाँ, thank you.